भारत देश में आज भी लोगों की श्रद्धा जानवरों के प्रती कम नहीं हुई है एक बार फिर से देखने को मिला कि दुगदा में एक लंगूर को पूरे हिंदू रिती रिवाज के साथ अंतिम संसकार किया गया जो की पूरे छेत्र में चर्चा का विशय बन गया है घटना दुगदा थाना छेत्र अंतरगत डाउन कॉलनी एवं दुगता कोल वाशरी के बीच से गुजरी रेलवे लाइन के 25,000 वोल्ट बिजली की करंट से रविवार की शाम को एक बड़ा लंगूर बुरी तरह से जख्मी हो गया था जिसका सोमवार को बजरंग दल एवं एनिमल रेस्क्यू टीम के सदस्यों द्वारा इलाज किया गया था परंतु जख्म इतना ज़ादा था कि वह बच नहीं पाया और मंगलवार की सुबह उसकी मौत हो गई जिससे स्थानिय समाज से भी रूपलाल महतो एवं helping hand for speechless के सदस्यों द्वारा डाउन कॉलनी में स्थित हनुमान मंदिर में ही सनातनी धर्म के अनुसार हिंदी रीती रिवाज एवं पंडित द्वारा मंत्र उचार्म के साथ दफनाया गया जहां लोगों द्वारा उसकी समाधी पर धूप अगरबत्ती पूजा अर्चना कर जै स्री राम जै हनुमार के नारे के साथ जंडा लहराया गया हर्मान जी की अंतिम संसकार कारक्रम को देखने के लिए आसपास के लोगों की भीड उमर पड़ी और लोग बड़े ही भावुक होकर उसकी अंतिम संसकार को देख रहे थे और भगवान से उसकी आत्मा की शांती के लिए प्राथना भी किया वोकारों से दिनेटवर्क मीडिया के लिए समवाधाता चूरामन ठाकूर की रिपोर्ट अगर आप हमारे चैनल पर नए है या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्द से जल्द हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे ताकि हम आपको देश विदेश में हो रही सारी घटनाओं से अवगत करा सके